अगर आपने सीए इंटरमीडिएट या सीए फाइनल का एग्जाम मई 2024 में दिया है तो ध्यान से बातें को सुन लीजिएगा, चाहे आप पास किए हो या चाहे किसी भी रीजन से पास नहीं कर पाए, सभी स्टूडेंट्स के लिए अपडेट है। ध्यान से बातें को सुन लीजिएगा। अदरवाइज अगर आपको नहीं पता होगा तो आगे चल करके आपको डुप्लीकेट मार्कशीट के लिए अप्लाई करना पड़ेगा। सबसे पहले बात कर लेते हैं सीए फाइनल मई 2024 वालों बच्चों के लिए। अगर आपने सीए फाइनल मई 2024 में अपीयर किया, अगर आप ग्रुप वाइज एग्जाम दिए हो या आप बोथ ग्रुप का एग्जाम दिए हो, आप फेल करो या पास करो, आपके घर पे Statements of Marks आएगा। ध्यान से बातें को सुन लीजिएगा, सभी बच्चों के घर पे Statements of Marks आएगा। अगर जो बच्चा एक ग्रुप पास कर गया होगा, एक ग्रुप फेल कर गया होगा तो Statements of Marks फिर भी आएगा, या आप बोथ ग्रुप पास कर गए फिर भी आएगा, या बोथ ग्रुप फेल कर गए फिर भी आएगा, या कोई एक ग्रुप ही का एग्जाम दिया और एक ग्रुप क्लियर है तो भी Statements of Marks आएगा, यानी कि Statements of Marks आएगा। लेकिन जो बच्चा पास कर गया और उनके घर पे नहीं आता है तो आपके स्क्रीन पे मेल आईडी शो कर रहा है, डिटेल में मेल कर दीजिएगा। अदरवाइज आगे चल करके आपको डुप्लीकेट मार्कशीट के लिए अप्लाई करना पड़ेगा। हो सकता है ये न्यूज़ किसी बच्चे को पसंद ना आए, पूछ लेना जिनको डुप्लीकेट मार्कशीट के लिए अप्लाई करना पड़ता है कितना परेशान हो जाते हैं। यानी कि सीए फाइनल का रिजल्ट 11 जुलाई को आया था। 28 से 35 दिन के अंदर में आपके घर पे अगर आ जाता है Statements of Marks, अच्छी बात है, नहीं आता है तो आपके स्क्रीन पे सीए फाइनल वाले बच्चे मेल कर दीजिएगा। और जो बच्चे पास नहीं किए उनके घर पे नहीं आता है तो आप चाहो तो मेल भी नहीं कर सकते, कोई दिक्कत वाली बात है नहीं। अब बात कर लेते हैं पास सर्टिफिकेट के बारे में। पास सर्टिफिकेट सिंगल सिंगल करके या एक साथ बोथ ग्रुप क्लियर हो जाएगा तभी जाकर के पास सर्टिफिकेट आएगा। बोथ ग्रुप क्लियर होना ही चाहिए। पास सर्टिफिकेट आने में 60 दिन लगता है, तो आपको 60 दिन का इंतजार करना होगा। 60 दिन के अंदर में आ जाता है अच्छी बात है, नहीं आता है तो आप डिटेल में मेल कर दीजिएगा। मेल भी नहीं करोगे हो सकता है आपको आगे चल करके डुप्लीकेट मार्कशीट के लिए पास सर्टिफिकेट के लिए अप्लाई करना पड़े। तो ये जो आपके स्क्रीन पे मेल आईडी शो कर रहा है सिर्फ और सिर्फ सीए फाइनल वालों बच्चों के लिए। I hope कि आपका डाउट क्लियर हो गया। अब बात कर लेते हैं सीए इंटरमीडिएट, जो बच्चे मई 2024 में एग्जाम दिए, कोई भी ग्रुप क्लियर होगा अच्छी बात है, नहीं क्लियर हुआ तो भी आपके घर पे Statements of Marks आएगा। लेकिन जिनका ग्रुप क्लियर हो गया, चाहे एक ग्रुप या बोथ ग्रुप आएगा, Statements of Marks नहीं आ पाता है तो आपके स्क्रीन पे मेल आईडी शो कर रहा है, 28 से 35 दिन इंतजार करना है, उसके बाद मेल करना है। जैसे ही रिजल्ट डिक्लेयर हुआ, जो बच्चे पास कर गए लगातार मेरे से पूछ रहे थे Statements of Marks कब आएगा, पास सर्टिफिकेट कब आएगा, तो आपको 28 से 35 दिन का इंतजार करना पड़ेगा। अगर 28 से 35 दिन के अंदर में नहीं आ पाता है तो आपके स्क्रीन पे मेल आईडी शो कर रहा है, सीए इंटरमीडिएट वाले बच्चे इस पे डिटेल में मेल कर दीजिएगा। पास सर्टिफिकेट उन्हीं के घर पे आएगा जो कि सीए इंटरमीडिएट का सिंगल सिंगल करके या एक साथ मई 2024 में बोथ ग्रुप क्लियर कर गए होंगे, उनको 60 दिन के अंदर में पास सर्टिफिकेट आ जाए। अगर पास सर्टिफिकेट नहीं आता है 60 दिन के अंदर में तो आपके स्क्रीन पे मेल आईडी शो कर रहा है, सीए इंटरमीडिएट वाले इस मेल आईडी पे डिटेल में मेल कर दीजिएगा। नहीं मेल करोगे आगे चल करके डुप्लीकेट के लिए अप्लाई करना पड़ेगा।
स्टडीज ने CA intermediate and CA foundation सितंबर 2024 का बैच लॉन्च कर दिया। आप चाहो तो चैप्टर वाइज ले सकते, यूनिट वाइज ले सकते, हाफ सिलेबस, फुल सिलेबस, इतना सारा ऑप्शन है।
जो भी बैच में इनरोल कर रहे हो, अगर तीन एमटीपी होगा तो तीनों फ्री होगा CA foundation and CA intermediate वालों बच्चों के लिए। इतना ही नहीं, पेपर चेक होकर के मिलता, क्या सही सुधारना ये सब चीज पेपर पे लिखा होता, दो से तीन वर्किंग डेज में पेपर चेक होकर के मिल जाता। इसके अलावा फ्री में और क्या चीज मिलता है, फ्री में गाइडेंस सेशन मिलता है, जहां पे चार्टेड अकाउंटेंट या रैंक होल्डर आकर के आपको गाइड करते हैं। इसके अलावा जब आप सीए एग्जाम में पास कर जाते हो तो आपके घर पे ट्रॉफी और मेडल बिल्कुल फ्री में दिया जाता है। रही बात प्राइस का, तो वो बहुत कम है, लेकिन जो आपको सर्विस दिया जा रहा है हाई क्वालिटी का सर्विस दिया जा रहा है, तो देर नहीं करना है, जल्द से जल्द इनरोल कर लें। स्टूडेंट्स का लगातार मैसेज आ रहा है कि सीए इंटरमीडिएट मई 2024 में जो बच्चे क्लियर, तो देर नहीं करना है। कैसे इनरोल करना है Chartered Studies के टेस्ट सीरीज में, इसके लिए आपको गूगल पे लिखना है W W dot chartered studies dot in. इसके बाद टेस्ट सीरीज पोर्टल पे क्लिक कर देना है। इसके बाद टेस्ट सीरीज वाले ऑप्शन पे आ जाना है। यहाँ से अपना सीए कोर्स को सेलेक्ट कर लोगे। इसके बाद कौन से लेवल, सीए फाउंडेशन का बच्चा सीए फाउंडेशन को सेलेक्ट करेंगे, इंटरमीडिएट का स्टूडेंट्स इंटरमीडिएट का कौन सा आपका अटेम्प्ट है सितंबर 2024 सर्च कर देना है। सीए इंटरमीडिएट वाले बच्चे सीए इंटरमीडिएट लिख करके सर्च करेंगे। इसके अलावा सीए इंटरमीडिएट का जितना सारा बैच होगा, फास्ट ट्रैक बैच भी है, चैप्टर वाइज भी है, इसके बाद यूनिट वाइज भी है, फुल सिलेबस हाफ सिलेबस है, जितना सारा बैच है इसमें फ्री में एमटीपी इंक्लूडेड है। इसके अलावा सारे बैच में फ्री में गाइडेंस सेशन भी है। और हाँ, सारे बैच के बच्चे, आप कोई भी बैच में इनरोल कर रहे हो, अगर आप सीए इंटरमीडिएट एग्जाम में पास करते हो आपके घर पे Trophy Medal बिल्कुल फ्री में जाएगा। इसके अलावा पेपर चेक होकर के तीन से दो से तीन वर्किंग डेज में मिल जाएगा। साथ में डैशबोर्ड पे आपको रिजल्ट आएगा, क्या गलती कर रहे हो, क्या चीज सुधार करना है, ये सब चीज आपके पेपर पे लिखा होगा आंसर बुक पे। तो देर नहीं करना है, जल्द से जल्द इनरोल कर लीजिए। और हाँ, कोई भी बैच में इनरोल कर रहे होंगे, चाहे आप यूनिट वाइज बैच में इनरोल कर रहे हो, तो आपको क्या करना है, WELCOME coupon code use करना है, जिससे आपको 20% का डिस्काउंट मिल जाएगा। ज्यादा जानकारी के लिए डिस्क्रिप्शन जरूर चेक कर लेना। जैसे ही इनरोल करते हो उस समय से आप टेस्ट देना स्टार्ट कर सकते। WELCOME coupon code use करोगे 20% का डिस्काउंट मिल जाएगा। जो यहाँ पे ईमेल आईडी और पासवर्ड बनाओगे उसी से डैशबोर्ड पे लॉगिन करके आपको टेस्ट देना है। पोर्टल पे ही यहाँ पे इनरोल करने के बाद लॉगिन का ऑप्शन आएगा, अपना जो ईमेल आईडी लिखे थे, पासवर्ड बनाए थे, उससे लॉगिन करना भूल गए हो तो ओटीपी से लॉगिन कर सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात है नहीं। लॉगिन कीजिए, टेस्ट देना स्टार्ट कर दीजिए। अगर कोई भी एडिशनल डाउट है तो व्हाट्सअप नंबर आपके स्क्रीन पे शो करा, वैसे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, टीम से व्हाट्सअप पे मैसेज करके बातें कर सकते।